हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन है। आई होप आप सब अच्छे होंगे। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहेगा, भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था का टॉपिक रहेगा, जिसमें हम चैप्टर थ्री डिस्कस कर रहे थे और जिसके हमने दो पार्ट डिस्कस किए थे। तो चैप्टर थ्री है हमारा मूल अधिकार, मूल अधिकार यानी fundamental राइट्स, इसके हमने दो पार्ट डिस्कस किए थे। तो सबसे पहले उनको दो पार्ट, दो जो पार्ट डिस्कस किए उनको देखें, उसके बाद थर्ड पार्ट पर, थर्ड पार्ट पर आएँ। तो आज का जो हमारा मोटिवेशन कोड रहेगा वो है हमारा आज का मोटिवेशन कोड, जब भी पढ़ाई करने बैठें ये सोचें कि आखिरी बार पढ़ रहा हूँ। जब भी पढ़ाई करने बैठें ये सोचें कि आखिरी बार पढ़ रहा हूँ, कल मेरा एग्ज़ाम है। यकीनन इस सोच के साथ की गई तैयारी एक अलग लेवल की होगी और आप बड़े से बड़े एग्ज़ाम आसानी से पार कर लेंगे। यानी जब भी आप पढ़ाई करने बैठें तो ये सोच कर बैठें कि आखिरी बार पढ़ रहा हूँ, कल मेरा एग्ज़ाम है। यकीनन इस सोच के साथ की गई तैयारी एक अलग लेवल की होती है और आप बड़े से बड़े एग्ज़ाम आसानी से पार कर लेंगे। तो ये था आज। तो आज अपने टॉपिक पर चलते हैं, मूल अधिकार यानी fundamental राइट्स का जो टॉपिक है हमारा, उस पर हम डिस्कस कर रहे थे। आज हमारा तीसरा पार्ट रहेगा, उसको डिस्कस करने वाले हैं हम। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत के सभी नागरिकों को लोक नियोजन के लोक नियोजन में अवसर की समानता प्रत्याभूत करता है? तो लोक नियोजन में अवसर की समानता तो वह अनुच्छेद 26 और 2 में, अनुच्छेद 26 एक और अनुच्छेद अनुच्छेद 16 एक और 16 दो में, अनुच्छेद 16 एक और 16 दो में। किस अनुच्छेद के तहत किसी राज्य की सरकारी सेवाओं हेतु उस राज्य में निवास की योग्यता भेद करने वाली विधि बनाई जा सकती है? तो अनुच्छेद सोलह तीन के तहत बनाई जा सकती है। यानी सरकारी सेवाओं हेतु उस राज्य में निवास की योग्यता भेद करने वाली बनाई जा सकती है अनुच्छेद सोलह तीन के तहत। नेक्स्ट है हमारा पिछड़े वर्गों हेतु, पिछड़े वर्गों हेतु आरक्षण का प्रावधान किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? तो अनुच्छेद सोलह चार के तहत। यानी पिछड़े वर्गों के जो पिछड़े पिछड़े वर्गों हेतु जो आरक्षण का प्रावधान है वो अनुच्छेद सोलह चार के तहत किया गया है। किस बाद में यह निर्धारित किया गया कि पिछड़े वर्ग के निर्धारण के लिए केवल जाति सुसंगत नहीं है, इसके लिए गरीबी, शिक्षा का स्तर, पेशा आदि बातों पर भी ध्यान देना चाहिए। तो यह बालाजी बनाम मैसूर राज्य है। नेक्स्ट है हमारा, किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि पिछड़ेपन के निर्धारण के लिए जाति सुसंगत है और इसे प्रमुख आधार बनाया जा सकता है? यानी किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि पिछड़ेपन के निर्धारण के लिए जाति सुसंगत है और इसे प्रमुख आधार बनाया जा सकता है? तो वह इंदिरा साहनी बना भारत संघ उन्नीस सौ तिरानवे, जो मंडल मामले के नाम से प्रसिद्ध है, जो मंडल मामले के नाम से प्रसिद्ध है, इंदिरा साहनी बना भारत संघ उन्नीस सौ तिरानवे।
किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि, किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने कहा कि किसी अनारक्षित वर्ग का व्यक्ति आरक्षित वर्ग के परिवार में दत्तक, विवाह या अन्य किसी आधार पर प्रवेश पाने पर अनुच्छेद पंद्रह चार या अनुच्छेद सोलह चार के अंतर्गत आरक्षण का लाभ नहीं प्राप्त कर सकता है, तो वो है बलसम्मा पाल बनाम कोचीन विश्वविद्यालय। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण बन जाता है, बलसम्मा पाल बनाम कोचीन विश्वविद्यालय। तो ये है अनारक्षित वर्ग का व्यक्ति आरक्षित वर्ग के परिवार में दत्तक, विवाह या अन्य किसी आधार पर प्रवेश पाने पर अनुच्छेद पंद्रह चार या अनुच्छेद सोलह चार के अंतर्गत आरक्षण का लाभ नहीं प्राप्त कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के बाद में विनिश्चय के समय उच्चतम न्यायाधीश के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो उस उस समय जो न्यायाधीश थे श्री एच एम कानिया। उस समय कौन थे? एच एम कानिया। इंदिरा साहनी बनाम भारत संघ के बाद में विनिश्चय के समय उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश कौन थे? श्री एच एम कानिया थे। नेक्स्ट है हमारा, किस आधार पर पिछड़े वर्ग का निर्धारण नहीं किया जा सकता है? तो वह है आर्थिक आधार पर। आर्थिक आधार पर पिछड़े वर्ग का निर्धारण नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस अनुच्छेद के तहत अनुसूचित जाति तथा अनुसूचित जनजाति को प्रोन्नति में आरक्षण का उपबंध किया गया है? तो अनुच्छेद सोलह चार का में किया गया है। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा अनुसूचित जातियों तथा अनुसूचित जनजातियों को प्रोन्नति में आरक्षण का प्रावधान किया गया है? तो सतहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे द्वारा। किस बाद में उच्चतम न्यायालय द्वारा, किस बाद में उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के प्रभाव से समाप्त करने हेतु संविधान में अनुच्छेद सोलह चार का जोड़ा गया? तो वह इंदिरा साहनी बना भारत संघ उन्नीस सौ तिरानवे के मामले में। यानी उच्चतम न्यायालय द्वारा दिए गए निर्णय के प्रभाव को समाप्त करने हेतु संविधान में अनुच्छेद सोलह का जोड़ा गया, सोलह चार का जोड़ा गया, तो वो जोड़ा गया था इंदिरा साहनी बना भारत संघ उन्नीस सौ तिरानवे के मामले में। किस अनुच्छेद के अंतर्गत अग्रनयन का सिद्धांत विहित किया गया है? तो वह अनुच्छेद सोलह चार का के अंतर्गत, सोलह चार खा के अंतर्गत, यानी अंतर्नयन। किस अनुच्छेद के अंतर्गत अग्रनयन का सिद्धांत विहित किया गया है? तो सोलह, अनुच्छेद सोलह चार खा के अंतर्गत। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस संविधान संशोधन द्वारा अनुच्छेद सोलह चार का को संविधान में जोड़ा गया? तो वह इक्यासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। अनुच्छेद सोलह चार का को जोड़ा गया था इक्यासीवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा। किस बाद में सरकार द्वारा बनाए गए अग्रनयन carry forward rule, carry forward rule के नियम को उच्चतम न्यायालय ने असंवैधानिक घोषित किया था? तो वो किया था देवासन बनाम भारत संघ के बाद में, देवासन बनाम भारत संघ के बाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद भारत में किसी भी रूप में अस्पृश्यता का निषेध करता है? यानी अस्पृश्यता का जो निषेध करता है वो है अनुच्छेद सत्रह है। Protection of civil rights act, protection of civil right act 1955 किस अनुच्छेद के क्रियान्वयन हेतु अधिनियमित किया गया है? तो अनुच्छेद सत्रह को किया गया है। Protection of civil rights act 1955 के किस अनुच्छेद के तहत क्रियान्वयन हेतु अधिनियम किया गया तो अनुच्छेद सत्रह को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 को अब किस नाम से जाना जाता है? तो सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955, protection of civil rights act 1955। Bharat में अस्पृश्यता निवारण किन किन उपायों द्वारा किया जा सकता है? कानून बनाकर, शिक्षा द्वारा तथा जन जागरण द्वारा। कौन सा अनुच्छेद भारत में उपाधियों का अंत करता है? यानी भारत में जो उपाधियों का अंत करता है वो अनुच्छेद 18 करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किन क्षेत्रों में राज्य को सम्मान प्रदान करने की अनुमति है? किन क्षेत्रों में राज्य को सम्मान प्रदान करने की अनुमति है? वो है सेना व विद्या के क्षेत्र में। सेना व विद्या के क्षेत्र में। कोई विदेशी नागरिक जो भारत में कोई विश्वास या लाभ का पद धारण किया है, किसकी अनुमति से किसी विदेशी राज्य से उपाधि ग्रहण कर सकता है? तो वो राष्ट्रपति की अनुमति से उपाधि ग्रहण कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने धारित किया कि भारत रत्न, पद्म विभूषण और पद्मश्री अलंकरण अनुच्छेद अठारह एक के अर्थों को में उपाधि नहीं है? यानी किस बाद में उच्चतम न्यायालय ने धारित किया कि भारत रत्न, पद्म विभूषण और पद्मश्री अलंकरण अनुच्छेद अठारह एक के अर्थों में उपाधि नहीं है? तो वह बालाजी राघवन बनाम भारत संघ उन्नीस सौ छियानवे। बालाजी राघवन बनाम भारत संघ उन्नीस सौ छियानवे। संविधान के किन अनुच्छेदों के तहत स्वतंत्रता का अधिकार उपबंधित किया गया है? यानी स्वतंत्रता का जो अधिकार है वो अनुच्छेद 19 से 22 के अंतर्गत किया गया है। स्वतंत्रता के अधिकार का वर्णन अनुच्छेद 19 से 22 के तहत। अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कौन सी स्वतंत्रताएँ दी गई हैं? अनुच्छेद 19 के अंतर्गत, अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कौन सी स्वतंत्रताएँ दी गई हैं? वाक आदि से संबंधित स्वतंत्रताएँ। किस अनुच्छेद के तहत अपराधों के लिए दोष सिद्धि, दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण प्रदान किया गया है? तो वो है अनुच्छेद 20 के तहत। यानी अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण अनुच्छेद 20 के अंतर्गत प्रदान किया गया है। प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के तहत किया गया है? प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 21 के तहत किया गया है। अनुच्छेद 21 का के अंतर्गत कौन सा मूल अधिकार प्रदत्त किया गया है? यानी अनुच्छेद 21 का के अंतर्गत कौन सा मूल अधिकार यानी शिक्षा का मूल अधिकार प्रदत्त किया गया है? अनुच्छेद 22 के द्वारा कौन सा मूल अधिकार प्रदत्त किया गया है? अनुच्छेद 22 द्वारा कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण का मूल अधिकार, यानी जो अनुच्छेद 22 में मूल अधिकार प्रदत्त किया गया है वो है कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण का मूल अधिकार।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, मूल संविधान द्वारा, मूल संविधान द्वारा अनुच्छेद 19 के तहत कुल कितनी स्वतंत्रताएँ उपबंधित की गई थी? यानी मूल संविधान मूल संविधान द्वारा अनुच्छेद उन्नीस के तहत कुल कितनी स्वतंत्रताएँ उपबंधित की गई थी? वो थी सात उपबंध, सात की गई थी। वर्तमान में अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कुल कितनी स्वतंत्रता का उल्लेख है? तो वो अभी है छह स्वतंत्रता का उल्लेख है। यानी मूल संविधान में अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कितनी स्वतंत्रताएँ थी? तो वो थी सात स्वतंत्रताएँ थी, यानी सात स्वतंत्रताएँ थी। और वर्तमान में अनुच्छेद 19 के अंतर्गत कुल कितनी स्वतंत्रताओं का उल्लेख है? तो वो है छह स्वतंत्रताओं का उल्लेख है। नेक्स्ट है हमारा अनुच्छेद उन्नीस चा के अंतर्गत, अनुच्छेद उन्नीस चा में उपबंधित समिति के अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया? यानी अनुच्छेद उन्नीस एक चा में उपबंधित संपत्ति के अधिकार को किस संविधान संशोधन द्वारा समाप्त कर दिया गया? तो वो है चवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा, यानी चवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा उन्नीस चार उन्नीस एक चार को संपत्ति के अधिकार को संविधान संशोधन यानी संपत्ति के अधिकार से समाप्त कर दिया गया। अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त स्वतंत्रताएँ किन्हें प्राप्त हैं? अनु, अनु, अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त जो स्वतंत्रता है वो केवल भारतीयों को, भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। यानी उन, अनुच्छेद उन्नीस द्वारा प्रदत्त स्वतंत्रताएँ किन्हें प्राप्त हैं? वो केवल भारतीय नागरिकों को प्राप्त हैं। तो ये थे हमारे आज के लेक्चर के क्वेश्चन। तो आज को, आज का लेक्चर आपको अच्छा लगा होगा। I hope आपको हमारा लेक्चर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों में शेयर करें। और अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि आने वाले हर एक वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिल सके और कोई भी कोई भी वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन समय से मिल सके। Thank you guys. जय हिंद, जय भारत।